देस्ती यामी असलाम उलाइकम कैसे हैं आप सब क्या कोई ऐसा शक्स भी होगा जिसे गोल गपे या पानी पुरी पसंदना हो मुझे तो ऐसा नहीं लगता आपकी क्या राय है कुमेंट में बताईएगा आज मैं गोल गपे या पानी पुरी और इसकी फिलिंग बनाने वाली हूँ साथ में आलू बखारे की चट्नी और घटा पानी वीडियो बहुत ही इंटरस्टिंग होने वाली है साथ रहिएगा एक कप सुजी ली और आदा कप मैता आदा चाई का चमच नमक अड़ किया और थोड़ा थोड़ा पानी अड़ करके थोड़ी सक्त दो त्यार करनी है आप देख सकते हैं इतनी सक्त दो है इसको मैं कवर करके एक गहंटे के लिए रैस्ट दूँगी एक कप बॉयल चने एक कप बॉयल आलू एक बड़ी साइज की प्यास चॉप एक टमाटर चॉप किया हुआ एक खाने का चमच चाट मसाला और एक चाई का चमच नमक एड़ करके अच्छे तरीके से मिक्स किया फिलिंग रैड़ी है दो कप पानी लिया बचास ग्राम इमली को पानी में उबाल कर चान कर एड़ किया एक खाने का चमच चाट मसाला एड़ किया और आदा चाई का चमच नमक एड़ किया अच्छे तरीके से मिक्स किया खटा रैड़ी है थोड़ा सा गुड़ा एड़ किया और थोड़ा सा खुश का आलू बखारा दो कप पानी एड़ किया एक चाय की चमच दड़ा मिरचाड की और आदी चाय की चमच नमद इसको मैं बॉइल करूँगी अच्छे तरीके से आलू बुखारा बिल्कुल नरम हो चुका है भूल गया है अब इसको मैं चमच की मदद से तोड लोंगी और गुटलियां इसकी निकाल लोंगी तेज आंच पे गुख करके सारा पानी खुश कर लिया है चटनी रडी है आटा स्प्रिंकल किया और एक पतली रोटी बेल ली अब इस साइज से मैंने कट कर लिया आपको जो साइज चाहिए आप उस साइज से कट करें देखें यह परफेक्ट साइज है ना जादा बड़ा न जादा चोटा अब मेडियूम फ्लेम पे इन गोल गपां को गुख करूंगी एक एक करके यह चोटी रोटी ओईल में डालनी है जैसे ही दो सेकंड में उपर आने लगे चमची मदल से प्रेस कर देना है और दो सेकंड प्रेस करके इर्खना है और आइस्ता इस्ता चमच उपर उठाया और फ्लिप कर दिया यह प्रोसेस थोड़ा सा ट्रिकी है थोड़ी प्रेक्टिस चाहिए इसके लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अब भी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें और वीडियो को लाइक करें और प्लीज अपना पैक भी जरूर दीजेगा सेंटर से इस तरीके से तोड़ा और जो फिलिंग हमने रड़ी की है वह एड़ की और उपर से आलू बखारे की थोड़ी सी चटनी आड़ की और बस अभी यह खटे में डिप करके पानी भरके इंज्वाए करें उमीद है कि आपको वीडियो पसं अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें आला हाफिज